इसे के साथ कुछ और कॉलर्स बात कर लेते हैं अभिशेक है स्वागत है आपका अभिशेक आपके आवाज ना बहुत कमार यह थोड़ा तेज आवाज में बात कीजिए जी मैं अच्छली मेरी उम्ठ 23 वारत है ठीक है जी और मैं मुझे पिछले तीन सालों से बाल गरने की समस्क्रा हो रहे हैं ठीक है जी जी वह बच्छा देखो शैंपू को आप त्याग दें कुछ दिन के लिए उससे भी बाल रुक जाते हैं आप ट्राइक करके देखें और अगर पिर भी आप ते शैंपू साबू दुश्म है इस बहुत तेज बहुत तेज शैंपू बना रहा हैं यह फिर कोई ऐसा शैंपू मिल जाए जिसमें कास्टिक ना हो बाल काटने वाली चीज़ होती है कास्टिक सोडा कास्टिक को कहते हैं कास्टिक तो उससे पाक हो तो पिया आपको फायदा मुम्किन है और फिर भी बाद भी अगर फायदा नहीं होता है, तो सफेद gorn morenga याद रखे सफेद वाला लेना है लाल वाला नहीं लाल नकली हूता है सफेद gorn morenga एक गराम, अधा गराम नारियल पानी मिला कर रोजान पी लिया करें, स्य हुआ है आपको फाइदा मुमकिन है लखनव से है प्रमोध जी स्वागत है आपका घृ सपने आते रहते हैं हर वक्त सपने रहे लैं अगर आपको शूगर नहीं है तो आप खूप सारी शूगर खाकर सोया करें आपको वफलत की नीद आएगी सपने नहीं आगे और अगर शूगर है तो जैतुन का सिर्का तीन चमच पानी मिलाकर पीकर सोया करें पंदर दिन महीना तो लेनी पड़ेगी आपको फाइदा होना मुम्किन है जैसा कि लोग कहते हैं कि शूगर का इलाज नहीं है लेकिन एक शूगर ऐसी भी होगी जिसे हम शायद वो बोलते हैं जो बॉर्डर पॉइंट पे होती है या पर प्री डाबेटिक जो होते हैं पेश उस से हमें पिछले दिनों हमारा क्या हर रहा शूगर में उसका पता चलता है और वहीं पर शूगर पकड़ी जाती है कि शूगर होने वाली है क्या कितनी दिन में शूगर हो जाएगी तो समझदार लोगी टेस्क कराते हैं हर साल त्री चार पांच महीने में तो खबरदार अच्छा जो भी ऐसे मरीज हैं जिनको प्री डाइबटीज है तो ठीक हो सकते हैं अगर पांच बार गरम पानी पिया करें बोजन कम करें एक घंटा धूप में चलें और जातून का सिर्का तीन चमच दो बार दिन में पानी में मिला कर खाने के पश्चात पिया करें तो ऐस से लोगों का वाइदा होना भी मुम्किन है अगले कॉलर हैं बिहार से सुनीता जी स्वागत हैं आपका जी मेरे बाल जड़ते हैं आपके आपके या बहुत ज़्यादा बीकोहहां आपकी उम्रस्ट्रकिया है ऐुसाई pan जी देखिए मेंने कहा था ना शही के छ intermedi को जायतー बालों की प्रावलम या पिंपस की पावलम ए यह घी प्री पावलम ऐसे जो भी मरीज है वो गौन मौरिंगा सफेद आधा गिराम या एक गिराम पानी में मिलाके दूद में मिलाके या नारियल पानी मिलाके जैसे भी लेंगे फाइदा मुम्किन है लगातार काफी दिन तक लें तो आपके बाल ऐसे के समाले न जाएं पिंपस को भी फाइदा और अगर अंडर एज है ग्रोथ की एज है तो लंबाई का बढ़ना भी मुम्किन है जी देवरिया से हैं इंद्रावती जी स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार रकीन साथ नमस्कार जैहीं द्रावती जी मेरे कमर में दर्द पहले था आया पूरे जोड में दर्द हो गया है इसके लिए हमको क्या करना चाहिए हाँ जाए दो चीक हाँ दीकि एक तो एतियाद तो यह कि ज्यादा काम मत किया करें आपकी अच्छी उमर है और ऐसा वैस्टन ट्वालेट कुर्सी वाला ट्वालेट का बंदोबस करिए यह जरूरी है वो गौन सिया जिसका मैं बार बार आपसे जिक्र करता हूँ वो ले ल ग्राम काफी होना चाहिए सौट एड़ सु ग्राम अच्छा अफ यह ख़द्वत का तवफा है काला गौन यह गौन सियां कहते हैं असली लेना जरूरी है असली मिल जाए तो आदा आदा ग्राम सुबह शाम खाएं दसबार अनौपर रोस का इलाज है असली नहीं मिले तो नहीं नहीं तो अगर नहीं मिले तो कैप्सुल टी एले हमीं टी फेफोर टाइगर टी कैप्सुल टी के़्ट सुभό शाम कांई के पशात खाएmm इससे भी आपका । ठीक होना मुकिन है दिलि से हैं दयावति जी स्वागत है आपका दिनी नमस्कार मैं मट दन्यवाद आपने फोन किया Altro बताइए जी मतलब यह दो शिया सारी मार्षिया कर देखे हैं तो यह गुण सीयास लिए नहीं मिलता है एक है और मार्केट में नक भी मिलता है और एक मिट्टी होती है वाइट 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 मोरिंगा की जगह वो दे देखते हैं मेरे को भी दे दिया था फिर मुझे तो पता था तो मैंनों किस कर दी और लिके सभी सभी बेहने आपकी तरह समझदार हो जाए तो पर नकालों से पीछा चुट जाए और बताएं क्या सवाल है और सवाल ये है भाई साव ये सर्वाइकल का जो आप एक मिंट का बताते हो ना एक्सरसाइज तो लोग परेशान हो जापते हैं मैंने काल निका रहा है कि पचास बार गिन गिन के करो तो गिंती में मन लगा रहता वो उस्ती रहती अराम से बहुत अच्छा ने में परेशा पर देखो आप हमें नए नए तजर्वे देती हो हम कल भी आपका जिक्र कर रहे थे हर प्रोगार्म में आपका जिक्र हो जाता है क्योंकि दो चार लोग परेशे तो बहुत बहने हैं हमारी भाई भी हैं लेकिन ये हमें नए नए जो तरीके आप बताते हैं वाकरी काम के है सलसर यह exercise हमें हमें एक साथ नहीं कर सकते तीन मिनट तो मैं एक एक मिनट कहता हूँ और इसलिए कहता हूँ कि घड़ी देखकर करें और यह भी अच्छा तरीका आपने बताया कि पचास बार ऐसे करेंगे है ना तो वो एक मिनट हो जाता है पचास या साथ बार तकरीबन ऐसा ही आएगा तो यह बहुत अच्छा तरीका है हमारे वीवर सुन रहे हैं देखिए यह हमारी बहन है जो कभी हमसे मुलाकात नहीं हुई लेकिन कुछ दवाओं से इनको फाइदा हुआ तो फिर यह हमारी ब ाका यॉरे से फाइदा हुआ भगवान का लाख लाख शुकर है कि इन से मेरा संपर्क हुआ और यह बहुत अच्छी लेटी इन की बहुत अच्छी और इन से बहुत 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 हैं बहुत बहुतников में नंको खुश रख है जी राइपूर से हैं अगली यह देवला लागत हैं आपका कमर में दर्द है कान में दर्द है कमर में गुटने में दोनों और में ठायक्ट भी भी है अच्छा पैरों में दर्द है थारेट है देखिए कमर दर्द का एक खुद्रती विलाज है गौन्सिया लिख लेज़े गौन्सिया आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम खाएं परकिन नकली मत लेना देखिए अभी देवाती से जुड़ी भी थी वो नकली दे देते हैं यह देखिए आदा आदा गिराम खाने के पश्चात सकाना है असली लेना जरूरी है और यह अगर आप ले लेंगे तो आपको दर्द से निजात मिल सकती है वेस्टन ट्वालेट ऐसा कुर्सी वाला यूज करें ज्यादा बहना न करें इलाज के दोरान थायराइट भी ठीक हो सकता है पहले यह ठीक कर लीज़े थायराइट के निस्खे आप मैं इसलिए नहीं बता रहा कि आप कहीं सब गरबर ना कर दें मिक्स ना कर दें कोई नुखसान ना हो जाए और ब्लट पेशर से भी निजात मिल सकती है वो जैतून का सिरका तिन दिन चमच दो बार पीने से उसमें भी निजात मिल सकती है लेकि सबसे पहले दर्द का इलाज करें किसी को अगर मेरे नुस्खेजात न सुने हो लिखनी सके हो तो मेरा यूट्यूब पेज हकीम सुलिमान खान आप टाइप करेंगे यूट्यूब पर तो मैं आपके सामने हाजिर हो जाओंगा जितने नुस्खे आपके रह गए हैंगा उसमें रोज पर भी मेरा पेज है अकीम सुलिमान खान उसको सबस्काइब करें दोनों को तो में तरह से रोजाना आपको नुस्खेजात मिल जाया करेंगे रोजाना जितने नुस्खे मैं यहां बात करता हूं इसकी कटिंग आपको उस पर डाल देते हैं हमारे मददगार लोग और फिर तो आप मुझे आगे पीछे नहीं कर सकते मैं आगे गया तो पीछे नहीं आता तो उस पर आप बार बार उसे चेक कर सकते अपने वीज भी दे सकते मेरे बारे में आपके जो ख्यालात है उस पर लिख सकते मैं आपका इंतिजार करूँगा यह बात करते हैं अगले कॉलर से किसंटीं जी बताई आपका सवाल क्या है मेरा सवाल है मेरे z renowned निया थी यह क्या है नचे आपको इलरी च जफताके में अब कठेसी मेरी उम्र क्या है अर्टालिस साल अर्टालीस साल वालो वक मेरी प्ना त जिंगर चान परद्र, चाहरा का रिंग ٹैधा आपका किचन में आपका इलाज है आज से ही आप बलके अभी से ही अपना इलाज शुरू कर दे किचन में होता है खाने का सोडा खाने वाला सोडा जो किचन में खाना बनाने के भी काम आता है पत्नी से पूछे मा से पूछे अगर वो हो जो भी किचन के जिम्मेदार है वो सोडा इतन चुटकी में जितना आया है अभी पानी में डालिए और मिक्स कर दीजे अभी पी लीजे आज से ही आपका इलाज शुरूर कुछ रोज आप लेंगे तो आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत है आपका हालो हालो क्या आपको मेरी वाज मिल पा रही है क्या नाम है कहां से बात कर रहे हैं हम आउने से बोर रहे हैं प्रिटम चम नाम है जी प्रिटम जी आपका सवाल क्या है दो बीपी और शूगर के दिए आप दवा लें बीपी तो ठीक भी हो जाता है लंबा इलाज करने से वो दवा पिले जो खाते हैं आप अपनी सब दवाए ले और बीपी और शूगर, के लिए एक बहुत अच्छा सिर्का आता, जिसे जैतुन का सिर्का कहते हैं, जैतुन का सिर्का, ये तीन-तीन चमच, दो टाइम खाने के पश्चात, पानी में मिलाके दिया करें, आपकी शूगर भी कंट्रोल रहना चाहिए, शूगर कंट्रोल रहना चाहिए और बीपीवी कंट्रोल रहेगा दवाएं खाते रहें और सेहत्मन जिन्दगी गुजार सकते हैं इससे भी खतरनाक दर्द है दर्द का भी इलाज आपको निजात दे सकता है दर्द से आपको कौन आता है कौन सिया काला गौन यह देखिए अभी आज सुना बहुत ज्यादा लोग कॉल आए के नकली बहुत मिलने लगा है असली ले लिजे गौन सिया अदा गिराम सुबा अदा गिराम शाम खाएं खाने के पश्चात पानी से यह बगर चर्वी के दूर से किसी भी दहा के शरीर के दर्द का इलाज होना मुमकिन है